हेलो बच्चों,
मैं रोज चलता हूं, लेकिन किसी बहाव के बहने में नहीं चलता, किसी मंजिल को पाने के लिए नहीं चलता। और दुनिया नाराज है मुझसे इस बात पे कि मैं किसी के कहने से नहीं चलता। और ये जो चैप्टर है ना, mathematical induction, ये जो चैप्टर है किसी मंजिल पाने के लिए नहीं चलता। इस चैप्टर में हमें मंजिल पे नहीं पहुंचना है, बस चलते रहना है। तुम सोच रहे होगे कैसा शायराना चैप्टर है। ये शायराना चैप्टर है। हर रोज चलता हूं मैं, लेकिन पहुंचना कभी भी नहीं है, कहीं भी नहीं है। हर रोज चलता हूं मैं, लेकिन पहुंचना कभी भी नहीं है, कहीं भी नहीं है। तो दोस्तों, आज हमारे नए चैप्टर की bhannat शुरुआत हो चुकी है। बड़ा शायराना चैप्टर है, नया चैप्टर है। चैप्टर का नाम है mathematical induction, principle of mathematical induction. बड़ा सिंपल प्रिंसिपल है, बहुत पुराना प्रिंसिपल है, maths की जान है ये प्रिंसिपल, maths की पहचान है ये प्रिंसिपल। प्रिंसिपल का नाम है principle of mathematical induction. Principle of mathematical induction एक बहुत ही सिंपल प्रिंसिपल है। यह प्रिंसिपल हम सीखेंगे स्टेप बाय स्टेप, बड़े मजेदार शायराना तरीके से। हर रोज चलता हूं मैं, लेकिन पहुंचना कभी भी नहीं है, पहुंचना कहीं भी नहीं है। तो आइए मेरे दोस्तों, शुरुआत करते हैं इस चैप्टर की। सो, देखिए, समझते हैं, बेसिक से समझते हैं। आपने इस तरीके के बड़े सारे वीडियोस अक्सर फेसबुक और यूट्यूब पे देखे होंगे, जिसमें कुछ ताश के पत्ते एक लाइन में होते हैं और यूं टक से एक पत्ते को मारा और सारे पत्ते गिर जाते हैं। यही है principle of mathematical induction. जी हां, ये जो एक पत्ते को आप मारते हो, चुटकी से हल्का सा हिला देते हो और टक से करने पे ये सारे ताश के पत्ते जो गिर जाते हैं इस तरीके से। ये जो भाई साहब है, इन्होंने थोड़ा सा हिलाया एक पत्ते को और ये पत्ते गिरने शुरू कर दिए। यूं गिरते गिरते सारे पत्ते गिर गए। सबसे पहले तो बता दूं, इसको डोमिनोज इफेक्ट बोलते हैं। इसको बोलते हैं डोमिनोज इफेक्ट, डोमिनोज इफेक्ट। ये डोमिनोज इफेक्ट है। यहां पे देखिए दो चीजें नोटिस करने वाली हैं। ये ये क्या हमें संदेश देता है ये इफेक्ट, ये आपको बताऊंगा। ये क्या संदेश हमको देता है ये बात आपको बताऊंगा। दो बातें ऑब्जर्व कीजिए, आप इस पूरे mathematical induction की दुनिया को, इस पूरी कहानी को समझ लेंगे। ये डोमिनोज इफेक्ट देखिए, थोड़ा सा ताश के पत्ते को हिलाया, यहां पे देखिए हल्का सा इस इस ईंट को मैंने हिलाया और सारी गिर जाएंगी, one by one one by one सारी गिर जाएंगी। दो बातें नोटिस कीजिए। पहली बात, The first tile falls, मतलब आप क्या करोगे, सिर्फ पहली टाइल को टच करोगे, उसको गिराओगे, पहली टाइल गिरेगी, ठीक है ना। फर्स्ट टाइल फॉल्स, ओके, पहली गिरी, ठीक है। पहली गिरने के बाद अब सारी गिर गई, मतलब आपने पहली गिराई और सारी टाइल जितनी रो में है सारी गिर जाएंगी। वो इस वजह से गिर पाई, if any tile falls its successor necessarily falls. उनकी जो अरेंजमेंट है, उनकी जो अरेंजमेंट है टाइल्स की, वो कुछ यूं है कि बीच में किसी भी टाइल को धक्का लगेगा, मान लो बीच में किसी भी टाइल को पुश मिलेगा तो अगली को पक्का गिरना है। उनके बीच का जो गैप है वो ऐसे रखा हुआ है, इन दोनों टाइल्स के बीच का गैप कुछ यूं रखा हुआ है कि भाई ये वाली टाइल अगर गिरेगी तो अगली को गिरना पड़ेगा। दो बातें अगर हो जाएं, दो बातें अगर हो जाएं, पहली बात पहली टाइल गिर जाए और दूसरी बात इन टाइल्स के बीच में जो गैप है ना, वो गैप कुछ यूं रहे कि कि if any tile falls its successor, मतलब इसकी अगले वाली, जस्ट अगले वाली नेसेसरीली फॉल्स, मतलब अगर एक टाइल गिर, कोई भी एक टाइल गिर जाए तो उसके अगले वाली पक्का गिरेगी। जहां पे ये दो बातें होंगी, डोमिनोज इफेक्ट कहता है वहां पे सारी टाइल्स bhannat तरीके से गिर जाएंगी, सारी टाइल्स गिर जाएंगी। दो बातें होनी चाहिए, एक तो पहली टाइल को पुश मिले, पहली टाइल गिरे, और दूसरी चीज सारी अरेंजमेंट कुछ ऐसी होनी चाहिए कि किसी एक टाइल के गिरने से अगली खट से गिरेगी, पटक से गिरेगी। एक तरीके से ये वाली टाइल एकदम गिरते ही अगली को पक्का गिरना है। अगर अरेंजमेंट में दो चीजें हो जाएं तो मेरे दोस्तों सारी टाइल्स का गिरना निश्चित है। और यही mathematical induction की कहानी की शुरुआत है। इस कहानी को हम मैथमेटिक्स पॉइंट से शुरू करें, इस कहानी को हम मैथमेटिक्स पॉइंट से शुरू करें उससे पहले मैं आपको बता दूं, हर रोज चलता हूं मैं, लेकिन पहुंचना कहीं भी नहीं है। यही mathematical induction है। हर टाइल गिरेगी, हर टाइल गिरेगी, गिरती चली जाएगी, पहुंचना कहीं नहीं है, टाइल्स को गिराते रहना है, इसी में जिंदगी का मजा है और यही mathematical induction है। mathematical induction का वेटेज बता देता हूं मैं। mathematical induction स्कूल के सिलेबस में है, mathematical induction स्कूल के सिलेबस में है, बोर्ड के सिलेबस में है।
आगे ट्वेल्थ क्लास में कुछ ऐसे चैप्टर्स हैं जिनमें mathematical induction के प्रिंसिपल का इस्तेमाल करते हुए हम सवाल सॉल्व करते हैं। तो स्कूल और बोर्ड्स के सिलेबस में mathematical induction है। आपको बता दूं jee mains में mathematical induction नहीं है और jee advanced में भी मेरे दोस्तों mathematical induction नहीं है। jee advanced में भी mathematical induction नहीं है, jee advanced में नहीं है। एक बात लेकिन गौर करने वाली है, ओलंपियाड्स की बात करें, बहुत प्रकार के ओलंपियाड्स होते हैं देश और दुनिया में। ओलंपियाड्स के कुछ सवाल ऐसे आते हैं कि mathematical induction ओलंपियाड्स के सिलेबस में है। mathematical induction ओलंपियाड्स के सिलेबस में है। कई सारे सवाल mathematical induction का इस्तेमाल करते हुए ओलंपियाड्स के उड़ाए जा सकते हैं। और स्कूल में तो, बोर्ड्स में तो mathematical induction का इस्तेमाल कई सारे सवालों में, कई सारे चैप्टर्स में होता है। मैं mathematical induction की शुरुआत करूं उससे पहले आपको इसकी इंपॉर्टेंस मालूम चल गई हर एग्जाम के पॉइंट से, करेक्ट है। और mathematical induction को अगर आपको आ, समझना हो तो इस शायरी को समझ लीजिएगा कि हर रोज चलता हूं मैं, लेकिन पहुंचना कभी भी नहीं है। और mathematical induction को प्रैक्टिकली समझने के लिए मैंने आपको बताया डोमिनोज इफेक्ट को समझना बहुत जरूरी है। यहां पर डोमिनोज इफेक्ट दो सिद्धांतों पे, दो बातों पे टिका हुआ है कि भाई सारे पत्ते गिराने हैं तो पहले पत्ते को थोड़ा हिट मिलना चाहिए, पहला पत्ता जो है ये गिरना चाहिए। और दूसरी बात, इफ पहला पत्ता गिरेगा तो इसका सक्सेसर हमेशा गिरना चाहिए, उनका गैप हमें कुछ ऐसा सेट करना है तो सारे पत्ते गिर जाएंगे, ये इंडक्शन पैदा हो जाएगा। हाँ, पत्तों के बीच में इंडक्शन पैदा हो जाएगा। पहला गिरा, पहले ने दूसरे को गिराया, दूसरे ने तीसरे को गिराया, तीसरे ने चौथे को गिराया, चौथे ने पांचवें को गिराया, ऐसे करते करते सारे पत्ते गिर जाएंगे। इस प्रोसेस को इंडक्शन कहते हैं। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? इंडक्शन कैसे कहते हैं। जैसे कोरोना हुआ ना, एक को हुआ, एक ने दूसरे को किया, दूसरे ने तीसरे को किया, तीसरे ने चौथे को किया, चौथे ने पांचवें को, पांचवें ने छठे को, चलता गया चलता गया, इंडक्शन सा हो गया कोरोना का। क्या हो गया? इंडक्शन सा हो गया। mathematical induction भी कुछ ऐसा ही चैप्टर है, इंडक्शन हो जाता है। एक बात दूसरे में हुई, दूसरी तीसरे में हुई, तीसरी चौथे में हुई, चौथे से पांचवें में हुई, पांचवें से छठे में हुई, छठे से सातवें में हुई, सातवें से आठवें में हुई, आठवें से नौवें में हुई, नौवें में दस से दसवें से ग्यारहवें में, ग्यारहवें से बारहवें में, करते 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 ऐसे करते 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 एनवे में हुई, एन से एन प्लस वन में हुई, एन प्लस वन से एन प्लस टू हुई, एन प्लस टू से एन प्लस थ्री हुई, एन प्लस थ्री से एन प्लस फोर हुई, होते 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 चलती गई चलती गई चलती गई चलती गई चलती गई चलती गई चलती गई। चलने का नाम ही mathematical induction है। बात समझ में आई क्या? शुरुआत करते हैं। हाँ जी, हिस्ट्री की बात करें, mathematical induction की हिस्ट्री बहुत पुरानी है। ऐसा कहा जाता है कि यूक्लिड नाम का जो मैथमेटिशियन था, उसने बहुत पुराने टाइम पे पहली बारों में से एक बार mathematical induction का जिक्र किया था और वहां लोगों को मालूम चला था कि mathematical induction नाम का एक बड़ा स्ट्रॉन्ग कॉन्सेप्ट है जो maths के कई सारे प्रॉब्लम्स को एकदम bhannat तरीके से सॉल्व कर देता है। यूक्लिड ने बताया कि इस प्रिंसिपल से बहुत सारे सवाल सॉल्व किए जा सकते हैं, बहुत सारे मैथमेटिकल प्रॉब्लम्स को डील किया जा सकता है।
लेकिन कई सारी किताबें पढ़ने के बाद मुझे मालूम चला कि भारतीयों ने भी भारतीयों ने भी mathematical induction पे बहुत काम किया है। भारतीयों ने भी mathematical induction पे बहुत काम किया है। बहुत सारे प्रॉब्लम्स ऐसे हैं जो mathematical induction के थे और भारतीय लोगों ने बहुत पहले ही सॉल्व कर लिए थे। हमारा इंडिया का एक बहुत महान मैथमेटिशियन थे भास्करा। भास्करा इस देश के one of the beautiful minds in mathematics थे और उन्होंने mathematical induction का आइडिया सदियों पहले दे दिया था, बहुत पहले दे दिया था। तो भास्करा ने mathematical induction दुनिया को बहुत पहले बता दिया था। हम इंडियंस ने mathematical induction पे बहुत काम किया है दोस्तों। mathematical induction पे इंडियंस ने भी काम किया है, बाहर के लोगों ने भी काम किया है। बाहर के लोगों ने तो बहुत सारी रिसर्च हमारे इंडिया से चुराई भी हैं। तो हमारा इंडिया बहुत ब्यूटीफुल है और mathematical induction अपने देश का चैप्टर है दोस्तों, शायराना चैप्टर है अपने देश का तो होगा ही। खैर चलते हैं आगे। अब ये प्रिंसिपल क्या करता है, ये प्रिंसिपल क्या होता है, इस प्रिंसिपल को अप्लाई कैसे करते हैं, सारी बातें समझते हैं स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले तो इस प्रिंसिपल को समझते हैं एक प्रॉब्लम के थ्रू। एक प्रॉब्लम के थ्रू हम इस प्रिंसिपल को समझते हैं। प्रॉब्लम क्या है, क्वेश्चन क्या है, मैं लिख रहा हूं, आप देखिए। क्वेश्चन ये है कि proof that proof that for any natural number for any natural number one plus two plus three plus four and so on till n, this sum will be equal to n into n plus one by two. कोई भी नेचुरल नंबर n ले लीजिए, ये वाला जो सम होगा ये sum n into n plus one by two होगा। ये हमको प्रूफ करना है by using by using principle of mathematical induction, by using P M I, by using principle of mathematical induction. इस इंडक्शन के प्रिंसिपल को हम इस सवाल को सॉल्व करते हुए समझ लेंगे कि ये प्रिंसिपल है क्या। इस प्रिंसिपल में दो स्टेप्स होंगे। जैसा यहां पे ताश के पत्तों को गिराया था, इन ईंटों को गिराया था, इसमें दो स्टेप थे। एक स्टेप तो था इनिशियल स्टेप, ये जो स्टेप था इसको बोलते हैं इनिशियल स्टेप, बस स्टार्ट करना, इग्नाइट कर देना। एक ताश के पत्ते को जब गिराया था तो इग्नाइट कर दिया था बस प्रोसेस को। इसको बोलते हैं बेसिस स्टेप। क्या बोलते हैं? बेसिस स्टेप या बेस स्टेप। इसको क्या बोलते हैं? Base step. ये जो ए है इसका नाम है बेस स्टेप, मतलब ये होगा, डिस्टर्बेंस होगी तभी मूव करेगी डिस्टर्बेंस आगे। और यहां पे दूसरे वाला जो स्टेप है इसको बोलते हैं इंडक्टिव स्टेप।
इससे वो डिस्टर्बेंस जो है प्रोपगेट हुई है, इंडक्टिव स्टेप। पहला काम क्या है? बेस स्टेप, इसको गिरा देना। फिर ये गिरने वाली प्रोसेस आगे इंड्यूस होती रहेगी, ये हमारा है इंडक्टिव स्टेप। ये वाला जो सवाल है, ये वाला जो सवाल है, मैं इस सवाल को इन्हीं दो स्टेप्स का इस्तेमाल करते हुए करने वाला हूं दोस्तों। पहले क्या करूंगा, टाइल गिराऊंगा। इस सवाल में भी पहले मैं एक टाइल गिराऊंगा। यहां पे एक टाइल गिरते ही सारी टाइल गिर गई। इस सवाल में भी प्रूफ कर दूंगा, एक टाइल गिरते ही सारी टाइल गिर गई। मतलब यहां पे यह है कि एक एन के लिए प्रूफ करूंगा मैं इसको दोस्तों। सबसे पहले मैं एक टाइल के लिए, एक एन के लिए प्रूफ करूंगा। इसने कहा कि हर नेचुरल नंबर के लिए प्रूफ कीजिए, मैं एक एन के लिए प्रूफ करूंगा। एक एन के लिए प्रूफ करने के बाद फिर मैं बोल दूंगा कि ये प्रूफ इंड्यूस हो गया है भाई, ये प्रोसेस आगे चलती चली जाएगी तो हर एन के लिए प्रूफ हो जाएगा। मैं क्या करने वाला हूं, मैं सबसे पहले सबसे पहले इस स्टेटमेंट को n equal to one के लिए प्रूफ करूंगा। मतलब मैं सबसे पहले अपना जो बेस स्टेप है वो प्रूफ करूंगा कि भाई पहले तो कम से कम शुरुआत में तो ये हरकत आप प्रूफ कर दीजिए, शुरुआत में तो हरकत प्रूफ कर दीजिए। सबसे पहले मैं n equal to one के लिए प्रूफ कर दूंगा, n equal to one के लिए प्रूफ कर दूंगा। इसने कहा हर नेचुरल नंबर के लिए प्रूफ कर दीजिए, ये स्टेटमेंट सही है। मैंने कहा मैं प्रूफ कर रहा हूं, शुरुआत करूंगा पहले नेचुरल नंबर के साथ, n equal to one के साथ। n equal to one के लिए प्रूफ कर दूंगा। n equal to one के लिए प्रूफ करने के बाद फिर मैं एक और बात प्रूफ कर दूंगा। यह प्रूफ कर दूंगा कि अगर अगर ये statement n equal to k के लिए सही है तो k plus one के लिए सही होनी पड़ेगी, k plus one के लिए सही होनी पड़ेगी। मैं इंडक्शन स्टेप प्रूव कर दूंगा। क्या प्रूव कर दूंगा? इंडक्शन स्टेप प्रूव कर दूंगा कि अगर यहां तक डिस्टर्बेंस आ गई तो आगे डिस्टर्बेंस पक्का पहुंचेगी, आगे ये प्रोपगेट पक्का होगी, ये प्रॉपर्टी इंड्यूस होती जाएगी। मतलब मैं ये प्रूफ कर दूंगा कि वन के लिए तो ये सही है, फिर मैं ये प्रूफ करूंगा कि k के लिए सही मान लूं तो k plus one के लिए पक्का सही होगी। मतलब ये इसको गिराते गिराते यहां तक आ गई तो ये प्रूफ कर दूं कि अगला भी गिरेगा तो ये प्रूफ हो जाएगा कि अगला गिरेगा तो उससे अगला, उसका अगला भी गिरता रहेगा, और हर n के लिए ये प्रूफ हो जाएगा दोस्तों, हर n के लिए ये प्रूफ हो जाएगा। तो यहां पे शुरुआत करते हैं। लेफ्ट हैंड साइड को ले लिया मैंने, ये हमारी लेफ्ट हैंड साइड है। लेफ्ट हैंड साइड एक किस्म की मैथमेटिकल स्टेटमेंट है। लेफ्ट हैंड साइड एक किस्म की मैथमेटिकल स्टेटमेंट है। मैथमेटिकल स्टेटमेंट्स को प्रपोजिशंस भी कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रपोजिशंस। और प्रपोजिशंस को डिनोट करने का एक खास सिंबल है। प्रपोजिशंस को डिनोट करने का एक खास सिंबल है, इस प्रकार से डिनोट किया जाता है पी एन।
P N क्या है? P N P N is such that one, ये एक मैथमेटिकल स्टेटमेंट है, ये एक मैथमेटिकल स्टेटमेंट है, ठीक है ना। इसको प्रपोजिशन बोल दिया, तो ये मान लिया मैंने कि इस प्रपोजिशन का नाम है, मैंने इस स्टेटमेंट का नाम मान लिया पी एन। क्या नाम मान लिया मैंने स्टेटमेंट का? P N. इस स्टेटमेंट का नाम मान लिया मैंने पी एन। पी एन क्या है? Proposition for N. P से प्रपोजिशन बनता है, प्रपोजिशन का मीनिंग होता है मैथमेटिकल स्टेटमेंट। क्या होता है? Mathematical statement, mathematical statement, इसका मीनिंग होता है mathematical statement. P N, P N एक प्रपोजिशन है और इसका मीनिंग होता है मैथमेटिकल स्टेटमेंट, ठीक है। इसको मैंने क्या मान लिया, इस पूरी मैथमेटिकल स्टेटमेंट को मेरे दोस्तों मैंने पी एन मान लिया। क्या मान लिया? पी एन, ठीक है जी। मुझे प्रूफ करना है, यहां पे बात समझने वाली, मुझे प्रूव करना है कि जो पी एन स्टेटमेंट है ये हर एन के लिए ट्रू है। पहला सवाल है, सारी बातें लिख के दिखा रहा हूं, जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करेंगे और आपको भी सीखने में जल्दबाजी करनी नहीं है। जितनी बातें बताऊं कुछ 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 सीखने को मिलता रहेगा, आपको आता हो चाहे नहीं आता हो, बात पूरी सुने, ध्यान से सुने, ईमानदारी से सुने। मान लेते हैं लेट, हाँ हमको मानना क्या है, प्रूफ करना ना है, तो हमको प्रूफ करना है, we have to prove that, we have to prove that P N is P N is true for all all natural numbers. Her natural number के लिए ट्रू है, ठीक है। ये सवाल प्रूफ करने के लिए दो स्टेप्स में प्रूफ करना पड़ेगा। सबसे पहला स्टेप, दो स्टेप्स हैं इस सवाल को प्रूफ करने के लिए। पहला स्टेप है, इसको क्या बोलते हैं? Base step. ये हमारा है बेस, ये हमारा बेस स्टेप है। बेस स्टेप में हमें P one n equal to one के लिए इस प्रपोजिशन को प्रूव करना है, P one को ट्रू प्रूफ करना है। तो P one क्या है, P one statement क्या है? P one का मीनिंग होगा n equal to one के लिए ये प्रपोजिशन, ये स्टेटमेंट क्या कहती है। n equal to one जब डाल दिया तो लेफ्ट साइड कहती है कि एक से n तक का जोड़, अरे भाई n है ही वन, तो एक से एक तक का जोड़ तो एक हो गया। n equal to one पे तो सिर्फ वन ही हो गया लेफ्ट हैंड साइड, और right hand side n equal to one पे कितना हो गया, one into one plus one two by two, two से टू कटा, मजा आया, तो P one जो स्टेटमेंट है, P one statement कहती है कि वन और वन बराबर हैं। अबे हैं बराबर, सब कुछ जानते हैं, सब लोग जानते हैं, सारी पार्टी के लोग जानते हैं। वन और वन बराबर होता है, वन और वन बराबर होता है। क्लियरली यहां से देख सकते हैं, यहां से क्लियरली आंखें खोल करके देख सकते हैं, P one is true. One और वन बराबर होते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। P one जो है, ये जो स्टेटमेंट है n equal to one के लिए P one की बात कर रहा हूं, ये ट्रू होगी। तो इसका मतलब पहला स्टेप ट्रू हो गया भाई, पहला स्टेप बेस स्टेप ट्रू हो गया भाई। पत्ते को चुटकी से मार दिया भाई, पत्ते को चुटकी से मार दिया है, पत्ते को चुटकी से मार दिया है, बेस स्टेप हो गया है, पहला स्टेप हो गया है। बात समझ में आई? अब बात करते हैं सेकंड स्टेप की। सेकंड स्टेप क्या है? सेकंड स्टेप है इंडक्टिव स्टेप। कुछ लोग इस सेकंड स्टेप को दो स्टेप में करते हैं, कुछ लोग सेकंड स्टेप को दो स्टेप में करते हैं। इस mathematical induction के प्रिंसिपल को तीन स्टेप में हो जाता है फिर ये, क्योंकि एक दो दूसरा स्टेप है, इसी को दो स्टेप में कर देते हैं, उसकी जरूरत नहीं है। ये दो ही स्टेप की प्रॉब्लम होती है, अननेसेसरी इसमें तीन स्टेप नहीं लगाने हैं। जो लोग इसको दो की बजाय तीन स्टेप में करते हैं वो शायराना नहीं होते, वो रोज नहीं चलते, इसलिए वो तीन में करते हैं। भाई करता है दो स्टेप में, ठीक है ना, दो का ही प्रॉब्लम है। स्टेप नंबर टू को बोलते हैं inductive step. Inductive step, step number two है इंडक्टिव स्टेप है। क्या है second number two, step number two कि भाई यहां से समझ लेते हैं कि अगर ये डिस्टरबेंस यहां n equal to के पे पहुंच गई तो hundred percent hundred percent n equal to k plus one पे पहुंचनी चाहिए, तभी सारी ईंटें गिरेंगी, सारे पत्ते गिरेंगे। ये सेकंड स्टेप है कि अगर तो कोई भी टाइल गिरती है तो अगली गिरनी चाहिए। ये जनरल टाइल ले ली मैंने, n equal to के पे डिस्टर्बेंस पहुंच गई, then n equal to k plus one अगली पे पहुंचनी चाहिए, हर अगली पे पहुंचनी चाहिए, सारे पत्ते गिर जाएंगे। तो यही है, n equal to के लेकर के मैंने सोचा कि यहां पहुंच गई है और यह प्रूफ करना पड़ेगा कि k plus one पे भी पहुंचेगी, प्रूफ हो जाएगा एकदम मस्त bhannat तरीके से, डोमिनोज इफेक्ट प्रूफ हो जाएगा, principle of mathematical induction proof हो जाएगा। तो यहां पे यहां पे n equal to के पे मान लेते हैं स्टेटमेंट सही है। स्टेप नंबर टू क्या है? Let P K is true. P K मान लेते हैं ट्रू है, वन पे तो ट्रू है, वन पे ट्रू है, वन से शुरुआत हो गई, बीच में कहीं पे मान लिया ट्रू है, बीच में कहीं पे ट्रू मानते हुए ये प्रूफ करने वाला हूं कि इसके बाद डिस्टर्बेंस आगे जाती रहेगी। ये प्रूफ हो जाएगा कि डिस्टर्बेंस शुरुआत से ही आगे चलती गई है। और mathematical induction से हम बोल देंगे ये वाले स्टेटमेंट जो लिखी हुई है ये हमेशा के लिए सही है, हमेशा हर एन के लिए सही है। तो मैंने क्या किया, Let P K is true, इसको ट्रू मान लिया तो प्रूफ क्या करना पड़ेगा? Then then we have to prove that, then we have to prove that P K plus one will also be true, will also be true. बस ये गेम बचा हुआ है। मैं बस पी के को सही मानते हुए पी के प्लस वन को सही प्रूफ कर दूं तो ये प्रूफ हो जाएगा डिस्टर्बेंस आगे बढ़ रही है, शुरुआत हो चुकी है, बढ़ रही है, तो ये साबित हो जाता है कि ये चलती चली जाएगी, छोड़ेगी नहीं। अगर दो बातें अगर दो बातें हो जाएं जिंदगी में, एक तो ये कि पढ़ाई शुरू हो चुकी है और दूसरी पढ़ाई कंटिन्यू भी हो चुकी है, तो ये प्रूव हो जाएगा कि पढ़ाई हमेशा चलती रहेगी। वही है इंडक्शन, शुरुआत हो चुकी है और चलते चले जाना है, शुरुआत के बाद रुकना नहीं है। यही जिंदगी है। पढ़ाई में भी इसी प्रकार से bhannat तरीके से करनी चाहिए, तभी सिलेक्शन होता है jee main में। शुरुआत होनी चाहिए, रुकना नहीं है। शुरुआत हम लोगों ने कर दी है, रुकना आपको नहीं है, हम तो रुकेंगे नहीं। सो पीके को ट्रू मानते हुए अपने को प्रूफ करना है पीके प्लस वन भी ट्रू है। अब देखिए पीके क्या चीज है भाई, पीके वो आमिर खान वाला पीके की बात नहीं कर रहा हूं, उस मुर्गे की बात नहीं कर रहा हूं मैं, ठीक है ना, यहां पीके की बात कर रहा हूं मैं, proposition for n equal to k की बात कर रहा हूं। एन इक्वल टू के पे, एन इक्वल टू के पे डाल देंगे तो वन से लेकर के के तक के नेचुरल नंबर का जोड़ k into k plus one by two हो जाएगा। वन से लेकर के के तक के नेचुरल नंबर्स का जो जोड़ है वो k into k plus one by two हो जाएगा। ये ट्रू है भाई, this is true, ये ट्रू है, ये आपने मान लिया कि k true है, तो ये प्रूफ करना है k plus one भी ट्रू है। तो p k plus one कितनी होगी, p k plus one कितनी होगी भाई? तो यहां यहां n की जगह k plus one डाल दीजिए, यहां n की जगह k plus one डालोगे तो k plus one आ जाएगा, यहां n की जगह k plus one डालोगे तो प्लस वन और है k plus two आ जाएगा। तो p k plus one हो गया one plus two plus three and so on k plus one, और ये हमको प्रूफ करना है k plus one into k plus two by two के बराबर। कैसे आया राइट में k plus one into k plus two by two? ये जो आपका n है इसकी जगह k plus one रखा, इस n की जगह k plus one रखा, k plus two यहां हो गया, k plus one वहां हो गया, ठीक है जी। तो अपने को अब ये मानना है कि pk अगर ट्रू होगी तो p k plus one को हंड्रेड परसेंट ट्रू होना पड़ेगा। तो लेफ्ट हैंड साइड लेंगे भाई, राइट के बराबर प्रूफ कर देंगे और बोल देंगे ट्रू है एकदम, कोई टेंशन नहीं है। तो लेफ्ट हैंड साइड यहां से लिया, प्रूफ देखिए, अब प्रूफ देखिए आप, ये तो ट्रू है, इसका प्रूफ देखिए, इसके ट्रू होने का रीजन देखिए, प्रूफ देखिए। मैं लेफ्ट हैंड साइड ले लेता हूं, यहां पे लेफ्ट हैंड साइड ले ली मैंने, लेफ्ट हैंड साइड ले ली मैंने, वो है one plus two plus three plus four, उसके बाद फिर k आएगा, फिर लास्ट में k plus one आएगा। मतलब लेफ्ट हैंड साइड क्या है, वन टू थ्री फोर करते हुए आखिर में k plus one तक जाना है। कहां तक जाना है, k plus one तक जाना है। इस लेफ्ट हैंड साइड को प्रूफ करना है इस राइट हैंड साइड के बराबर, इसके बराबर प्रूफ करना है। कर देते हैं भाई के साथ, प्रूफ हो जाएगा। तो यहां पे देखिए, ये चीज को देखिए आप, one plus two plus three plus four and so on till k। इसकी वैल्यू मुझको मालूम है यहां से, क्योंकि ये तो ट्रू है भाई, इसकी वैल्यू मुझको मालूम है। K तक के नेचुरल नंबर्स का जो जोड़ है वो k into k plus one by two होता है। कितना होता है, k into k plus one by two. इसको उठाऊंगा, यहां पे फिट करूंगा k into k plus one by two, ठीक है ना। यहां पे फिट करने वाला हूं k into k plus one by two, क्योंकि इनका जो जोड़ है वो k into k plus one by two है मेरे दोस्तों। सो, यहां पे ये हो गया k into k plus one by two, ठीक है। इसकी जगह मैंने क्या रखा, k into k plus one by two, और आगे k plus one already है, आगे k plus one already है, करेक्ट है, ठीक है जी। अब यहां देखिए आप, इस वाले टर्म में, अबे इधर देखो भाई, इस वाले टर्म में और इस वाले टर्म में देखिए, इन दोनों टर्म में देखिए k plus one वाली ब्रैकेट कॉमन आ रही है, k plus one वाली ब्रैकेट कॉमन आ रही है, बचा कितना, ये k plus one common आ गया तो कितना बचा, k by two बचा, यहां बचा k by two, और k plus one common आ गया, यहां कितना बचा, प्लस वन बचा, ठीक है। इसको इसको देखिए, ये सिंप्लीफाई कर लिया मैंने। आगे देखिए k plus one तो यहां है ही, k plus one तो यहां है ही, यहां पे देखिए टू को उधर ले जाएं तो k plus two by two हो जाएगा। ये आ चुका है, लेफ्ट हैंड साइड लेकर के चला था मैं, चला था, चलता चला गया था, पहुंच चुका हूं k plus one k plus two by two पे, यही लाना है। राइट हैंड साइड आ चुकी है, देख लीजिए आप, राइट हैंड साइड आ चुकी है। इसको लेकर के चले थे, यहां पहुंच गए, राइट हैंड साइड आ चुकी है, left hand side right hand side proof कर दी मैंने। प्रूफ कर दिया कि ये वाली चीज ये वाली चीज बराबर है, इसका मतलब मैंने प्रूफ कर दिया कि ये जो पी के प्लस वन है, आप ध्यान से देखिए, ये जो पी के प्लस वन है ये मैंने ट्रू प्रूफ कर दी। क्या प्रूफ कर दी, ट्रू प्रूफ कर दी। मैंने प्रूफ कर दिया कि अगर ये स्टेटमेंट चलती जाएगी एन इक्वल टू के पे पहुंचेगी तो पक्का के प्लस वन को पीटेगी, के प्लस वन को के प्लस वन पे भी सही होगी। तो पी के सही है तो मैंने प्रूव कर दिया पी के प्लस वन भी सही है। इसका मतलब ये इंडक्शन से प्रूव हो गया कि शुरुआत हुई, कंटिन्यूटी मेंटेन हुई, हर n equal to natural number के लिए ये स्टेटमेंट सही होगी। तो यहां से हम बोल सकते हैं हेंस। अब देखिए ये दो बातें प्रूव हो जाएंगी, अगर ये दो बातें प्रूफ हो गई, ये दो बातें प्रूफ हो गई तो डोमिनोज इफेक्ट लग गया, डोमिनोज इफेक्ट लग गया, मैथमेटिकल प्रिंसिपल लग गया, और ये प्रूफ हो जाएगा कि सब जगह पे सब जगह पे ये वाला जो स्टेटमेंट है ये वैलिड है। हो गया प्रूफ, हो गया प्रूफ। दोनों स्टेप की दोनों स्टेप हमने देख ली, दो स्टेप की प्रॉब्लम है, हो गया प्रूफ। बोल देंगे hence by using dominoes effect, hence by using principle of, आपको डोमिनोज इफेक्ट नहीं लिखना, वो तो एक आम लाइफ की बात है, maths में इसको बोलते हैं principle of mathematical induction. Hence by using principle of principle of mathematical induction, ये लाइन लिखनी बहुत जरूरी है कि प्रिंसिपल ऑफ mathematical induction लगाया, hence by using principle of mathematical induction जो पी एन थी this will be true for all n which are natural numbers, which are natural numbers. बात समझ में आ रही है क्या? अरे समझ में आ रही है क्या? अब मैं आपको बता दूं कि mathematical induction का प्रिंसिपल जो है उन्हीं सवालों को प्रूफ करने के लिए काम आता है। सवालों को मतलब मैथमेटिकल स्टेटमेंट्स को, है ना। हर सवाल को जब प्रूफ करने की बात हम कहते हैं तो हर सवाल एक मैथमेटिकल स्टेटमेंट होता है। प्रिंसिपल ऑफ mathematical induction उन्हीं मैथमेटिकल स्टेटमेंट्स को प्रूफ करने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है जिन मैथमेटिकल स्टेटमेंट्स में नेचुरल नंबर के ऊपर नेचुरल नंबर के ऊपर ये मैथमेटिकल स्टेटमेंट हमको प्रूफ करनी हो। मतलब इस मैथमेटिकल स्टेटमेंट में n एक नेचुरल नंबर नहीं होता। मान लो कोई स्टेटमेंट ऐसी आ जाए जिसमें n एक नेचुरल नंबर नहीं है, वो वाली जो मैथमेटिकल स्टेटमेंट होगी वहां प्रिंसिपल ऑफ mathematical induction का इस्तेमाल नहीं करते। प्रिंसिपल ऑफ mathematical induction की खास बात यही है, ये उन्हीं मैथमेटिकल उन्हीं मैथमेटिकल स्टेटमेंट्स को प्रूफ करने के लिए इस्तेमाल में लिया जाता है जहां पे जहां पे मेरा जो n है मेरा जो n है ये एक नेचुरल नंबर हो, ये n एक नेचुरल नंबर हो। उन्हीं मैथमेटिकल स्टेटमेंट्स को उन्हीं मैथमेटिकल स्टेटमेंट्स को प्रूफ करने के लिए इस प्रिंसिपल ऑफ mathematical induction का इस्तेमाल किया जाता है। प्रिंसिपल ऑफ mathematical induction में जो हमने पढ़ा है ये basic principle of mathematical induction है। ये जो हमने प्रिंसिपल ऑफ mathematical induction पढ़ा है n equal to one के लिए प्रूव कर देना, उसके बाद k को सही मानते हुए pk को सही मानते हुए pk plus one को सही प्रूव कर देना, ये बेसिक mathematical induction है। इसके अलावा भी एक mathematical induction का प्रिंसिपल होता है, उसको strong principle of mathematical induction बोलते हैं, strong principle of mathematical induction बोलते हैं।
वो हमारे सिलेबस में नहीं है। वो कभी एक्स्ट्रा कुछ मस्ती वाली चीजें पढ़ानी होंगी तब कभी सिखा दिया तो सिखा दिया, तुमको सिखा दिया जाएगा। वो ओलंपियाड वगैरह के तो कुछ सवालों में लग जाता है, लेकिन हमारे इलेवन ट्वेल्थ के सिलेबस में वो नहीं है, इसलिए उसकी चर्चा मैं यहाँ पे नहीं करने वाला। ठीक है, चलिए तो आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। Principle of mathematical induction अपने को क्लियर है। एक और सवाल में अप्लाई करके देखते हैं प्रिंसिपल ऑफ mathematical induction और मजा लेते हैं कुछ सवालों का। सवाल कुछ यूं है, proof that proof that one upon one into two plus one upon two into three plus one upon three into four and so on one upon n into n plus one is equal to is equal to n upon is equal to n upon n plus one for all natural numbers n, for all natural numbers n by using by using principle of mathematical induction। इस सवाल को प्रूफ करने के बहुत सारे तरीके हैं। इसको सीक्वेंस से प्रूफ किया जा सकता है, इसको कैलकुलस से प्रूफ किया जा सकता है, इस सवाल को वेक्टर्स का इस्तेमाल करके प्रूफ भी कर सकते हैं bhannat तरीके से। लेकिन हमको ये सवाल इधर उधर के तरीकों की बजाय इधर उधर के तरीकों की बजाय अपने अपने शायराना तरीके से प्रूफ करना है, mathematical induction का इस्तेमाल करते हुए प्रूफ करना है। तो आइए करते हैं प्रूफ। सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले सबसे पहले हम ये जो सवाल है इसमें ये देखेंगे कि n एक नेचुरल नंबर है क्या। हाँ, n natural number है, तो n natural number है, इसका मतलब इस सवाल में mathematical induction का इस्तेमाल हो जाएगा, हम लगा देंगे, ठीक है ना। उन्हीं सवालों में लगाते हैं प्रिंसिपल ऑफ mathematical induction को जहां पे n हमारा एक नेचुरल नंबर होता है, ठीक है। और ये जो पूरी स्टेटमेंट है ना, सबसे पहला काम है इस पूरी स्टेटमेंट को हम pn मान लें। क्या मान लें, हम इसको pn मान लें। Let pn let pn is equal to one upon one into two plus one upon two into three plus one upon three into four and so on one upon n into n plus one, ठीक है ना। जो कालीन भैया थे वो भी पूरा mathematical induction का प्रिंसिपल जानते थे। उनको मालूम था कि अगर दुश्मन कहीं पहुंच गया तो वो एक और दुश्मन क्रिएट करेगा, तो इसलिए वो उस दुश्मन को पहले वाले को मारते थे, दूसरे वाले को मारते थे। कालीन भैया was very expert in principle of mathematical induction. Guddu भैया तो फिर उनसे भी आगे निकले।
पूरा Mirzapur is based on principle of mathematical induction. So this will be equal to n into n plus one. ये हमारी प्रपोजिशन है फॉर एन, ठीक है ना। ये हम इसे स्टेटमेंट जो है इसको क्या मान लिया, इसको एक प्रपोजिशन मान लिया, पी एन मान लिया, ठीक है। स्टेप नंबर वन क्या है, बेसिक स्टेप है, बेस स्टेप है। बेस स्टेप में क्या करना होता है, पी वन देखनी होती है और हमें बतानी होती है, प्रूफ करनी होती है कि भाई पी वन तो सही होगी। पी वन का मतलब ये है, ये जो n तक जा रहा है सम, ये वन तक ही रुक जाए, पहली टर्म हो गई इसका मतलब तो वन तक, तो तो ये हो गया one upon one into two, और यहाँ पे अगर एन वन डाल दोगे तो वन बाई टू हो गया। आप क्लियरली देख सकते हैं लेफ्ट साइड भी वन बाई टू है, राइट साइड भी वन बाई टू है, लेफ्ट साइड भी वन बाई टू है, राइट साइड भी वन बाई टू है। तो भला कौन कहेगा कि ये बराबर नहीं है? सब कहेंगे, इस पूरी धरती के लोग, बाहर के लोग, सारे लोग कहेंगे which is true, ये सही है। एलियंस भी आ गए वो भी बोलेंगे ठीक है भाई, आधा आधे के बराबर होता है, ठीक है। स्टेप नंबर वन तो हो गया। स्टेप नंबर टू में क्या करना होता है, पी के को ट्रू मान लेना है। Let P K is true, P K को ट्रू मान लेना है और प्रूफ क्या करना है, and we have to prove that, and we have to prove that, and we have to prove that P K plus one will also will also be true. P K plus one true होगी, पी के को ट्रू मान लेना है और पी के प्लस वन भी ट्रू होगी, ये हमको प्रूफ कर देना है। अभी प्रूफ कर देंगे। पहले तो यहाँ पे पी के लिखिए, पी के क्या है, पी एन मालूम है, एन की जगह के डाल दीजिए, एन की जगह के डाल दीजिए तो बन जाएगा पी के। मैं फिर बोल रहा हूं, आमिर खान वाले पी के की बात नहीं कर रहा कि हम इस गोला से हैं उस गोला से हैं, किसी गोला से नहीं हो भैया तुम, चुपचाप principle of mathematical induction कर लीजिए, नहीं तो गोला भी यही रहेगा, हम भी यही हैं, ठीक है ना। इस गोला से हैं उस गोला से हैं, मजाक लगा रखा है क्या कोई, इस गोला से हैं उस गोला से हैं, सारे इसी गोला से हैं, दूसरे गोला से कोई नहीं है, ठीक है ना। तुम भी इसी गोला से हो, मैं भी इसी गोला से हूँ, कोई दूसरे गोला से नहीं है। पीके पे ध्यान दीजिए, ठीक है। तो पीके क्या हो गया, एन की जगह के डाल दिया, एन की जगह के डाल दिया, एन की जगह क्या डाल दिया, के डाल दिया, ठीक है। पीके आपके सामने है, ये ट्रू मान लिया, पीके is true, ठीक है। प्रूफ क्या करना है, we have to prove that, we have to prove that, we have to prove that जो पीके प्लस वन है, जो पीके प्लस वन है, पीके प्लस वन क्या होगी, एन की जगह के प्लस वन डाल दो, एन की जगह के प्लस वन डाल दोगे, यहाँ के प्लस वन डालेगा, यहाँ के प्लस वन डालेगा, ठीक है। तो one upon one into two, one upon two into three, ऐसे करते हुए वन अपॉन एन की जगह के प्लस वन डालेंगे, k plus one into k plus two हो गया, यहाँ k plus one डालेंगे तो k plus one upon k plus two. ये प्रूफ करना है, अभी प्रूफ कर देते हैं। लेफ्ट हैंड साइड को पिक कर लीजिए, इसकी लेफ्ट हैंड साइड को पकड़ लीजिए, पकड़ के अगले पे छाप दीजिए। Left hand side one upon one into two, one upon two into three, one upon three into four, यूं करते करते one upon k plus one into k plus two, ठीक है। अच्छा, इससे पहले वाली टर्म कौन सी थी उसको भी लिखते हैं जरा। इससे पहले वाली जो टर्म थी ये तो बाद में आई है, है ना, ये तो बाद में आई है भाई, इससे पहले वाली टर्म लिखना जरूरी है, one upon k plus one k plus two, ठीक है। इससे पहले वाली जो टर्म थी वो थी one upon k into k plus one, ठीक है। अब यहां पे देखने वाली बात है, ये जो चीज है ना, ये चीज this is left hand side of P K, ये पीके की लेफ्ट हैंड साइड है, ठीक है। पीके की जो लेफ्ट हैंड साइड है वो कौन सी है, ये वाली, हाँ ये लेफ्ट हैंड साइड है। और इसकी वैल्यू कितनी है, इसकी वैल्यू है k upon k plus one. कितनी वैल्यू है, k upon k plus one, correct है जी। तो यहां पे रख दिया मैंने k upon k plus one. आपने एक चीज नोटिस की होगी, इसको सही प्रूफ करने के लिए पीके का इस्तेमाल करना पड़ता है। पीके का बिना इस्तेमाल करते हुए पीके प्लस वन को नहीं सही प्रूफ कर सकते। मेरी इस बात को याद रख लेना, तुम्हें हमेशा ये बात आगे निकाल के लेके जाएगी, सवालों को करने में मदद करेगी, ठीक है। प्लस में है आगे one upon k plus one into k plus two, ठीक है। डिनोमिनेटर से देखिए के प्लस वन कॉमन आ रहा है, ऊपर इधर बचा के, इधर बचा one upon k plus two, ठीक है जी। इसके बाद मैंने क्या किया, यहाँ पे देखिए एल सी एम ले लिया, तो k square plus two k, यहाँ पे क्या आ गया एल सी एम लेके k square plus two k plus k square plus two k plus one, ठीक है। और डिनोमिनेटर में एक के प्लस वन तो है ही, ऊपर एक के प्लस टू यहाँ पे और आ गया, ठीक है। आप इस न्यूमरेटर को गौर से देखिए, इस न्यूमरेटर को गौर से देखिए, ये एक होल स्क्वायर है, एकदम मस्त होल स्क्वायर है। ये है के प्लस वन का के प्लस वन का होल स्क्वायर। डिनोमिनेटर को ध्यान से देखें, डिनोमिनेटर है k plus one into k plus two, ये कट गया, मजा आ गया, ये कट गया, मजा आ गया। के प्लस वन न्यूमरेटर में है, के प्लस टू डिनोमिनेटर में है। हमने प्रूफ कर दिया इस पूरी कहानी को इसके बराबर। प्रूफ किसके बराबर करना था, इसी k plus one upon k plus two के बराबर प्रूफ करना था। राइट हैंड साइड है हमारी, तो हमने प्रूफ कर दिया, this is equal to right hand side. Hence by using the principle of mathematical induction, hence by using the principle of, hence by using the principle of mathematical induction, we can say that P N will always, P N will always be true for every n epsilon natural number. बात समझ में आ रही है? तो I hope आपको principle of mathematical induction का आइडिया लग गया होगा। एक सवाल मैं आपको होमवर्क में दे रहा हूं, इस सवाल को बिल्कुल जरूर करना है और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ही करना है। आप कमेंट कीजिए इस सवाल को अटेम्प्ट करने के बाद। सवाल क्या है? Proof that proof that a plus a r plus a r square and so on till a r की power n minus one is equal to a r की power n minus one upon r minus one, ठीक है ना। Prove that this is true for every n epsilon natural number, ये प्रूफ करना है आपको, ठीक है ना। सम ऑफ जी पी होता है ये, कुछ लोग जानते भी होंगे, सीक्वेंस एंड सीरीज में सीखा है, सम ऑफ जी पी का फॉर्मूला है। हमको ये प्रूफ करना है, ये होमवर्क है और जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि इसका प्रूफ आपने कर लिया क्या, एकदम bhannat तरीके से प्रूफ हुआ कि नहीं हुआ, जरूर कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताएं। सो आज के इस सेशन में इतना ही, pmi के सेशन में इतना ही। pmi में कई प्रकार की प्रॉब्लम्स और होती हैं, इनइक्वालिटीज की प्रॉब्लम होती हैं। pmi में डिवीजन डिविजिबिलिटी वाली प्रॉब्लम्स भी होती हैं, वैरायटी ऑफ प्रॉब्लम्स होती हैं, उनको हम दूसरे सेशंस में डिस्कस करेंगे। इस सेशन में pmi की थ्योरी एकदम क्लियर है और समझ में आ गया होगा कि अप्लाई कैसे करना है। चलने का वक्त हो चुका है दोस्तों, चलने का वक्त हो चुका है। आज के सेशन में इतना ही। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और याद हमेशा रखना है, याद हमेशा रखना है कि क्या याद रखना है, याद हमेशा रखना है कि हर रोज चलता हूं मैं, लेकिन पहुंचना पहुंचना कहीं भी नहीं है, पहुंचना कहीं भी नहीं है। ये चलते रहेंगे चलते रहेंगे, इनको पहुंचना कहीं भी नहीं है। कि इंडक्शन के प्रिंसिपल को शो करना है, यही mathematical induction है, यही ज़िंदगी है। आज के लिए इतना ही, फिर से मुलाकात होगी। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। Bye bye.
पढ़ाई करते रहें। All the very best.